हेलो दोस्तों, GS VAANI में आप सभी का स्वागत है। मैं आपका एजुकेटर यश चंद्रा आज आपके सामने खबरों में विशेष लेके आया हूं। IUCN का एक जो है लेटेस्ट रिपोर्ट आई है, international union for conservation of nature. इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल देख लेते हैं। जैसा कि मैं अपनी हर खास वीडियो में आपको किसी खास टॉपिक के बारे में, किसी खास संस्था के बारे में पूरी जानकारी देता हूं। आज उसी तरह की यह भी वीडियो है। IUCN और रेड बुक जो होती है, रेड लिस्ट जो होती है, इसके बारे में आप आज ए टू जेड जान जाएंगे और आने वाली किसी भी परीक्षा के लिए इससे संबंधित जो प्रश्न होंगे बाहर नहीं जाने वाले हैं। सबसे पहले देख लेते हैं IUCN के बारे में, क्योंकि यही जो है इस रेड लिस्ट को जारी करती है। अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ इसका पूरा नाम है hindi में, जबकि हम इसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, international union for conservation of nature. आपके बता दें जानकारी के लिए, यह बाइलिंगुअल है, यह वीडियो दोनों भाषाओं में आपके लिए उपलब्ध है। सरकारों तथा नागरिकों, ध्यान रखिएगा, सरकारों और नागरिकों दोनों से मिलकर बना एक विशिष्ट यह संघ है। इसमें जो सिविल सोसाइटी जो होती हैं, एनजीओज वगैरह होते हैं और गवर्नमेंट, दोनों को मिला के इसका गठन किया जाता है। यह दुनिया की प्राकृतिक स्थिति को संरक्षित रखने के लिए एक वैश्विक प्राधिकरण है, जिसकी स्थापना वर्ष 1948 में की गई थी। एक मैंने संक्षिप्त परिचय दिया, आगे इसके विषय में और भी डिटेल में देखेंगे। <clears throat> अभी हाल में इसने एक रिपोर्ट जारी किया, उसमें बताया जा रहा है, कहा जा रहा है कि लगभग 44,000 विलुप्त होने का खतरा है जीवों के। 44,000 आज तक के, आज तक धरती पर 44,000 जीव विलुप्त हो चुके हैं। अब इसमें कहा जा रहा है कि पिछले साल से 2,000 तक बढ़ गया है, यानी कि पिछले साल से जो जीवों की संख्या 2000 इसमें एक्स्ट्रा ऐड हो गए हैं। अब इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए इन्होंने बताया कि एक साइगा मृग है, ठीक है, एक साइगा मृग है, इसे, अ, जो है एंटीलोप भी कहा जाता है अंग्रेजी में। एक मृग है जो पिछले हिमयुग से, पिछला हिमयुग कब था, जो अंतिम युग हिमयुग था। हिमयुग से तात्पर्य है कि पूरी धरती पर एक समय ऐसा था, आप स्टोन एज से देखेंगे तो एक समय ऐसा था पूरे धरती बहुत बड़े हिस्से पे बर्फ की जो है चादर बिछी हुई थी। जब यह समय के साथ पृथ्वी गर्म होने लगी, यहाँ पर विभिन्न प्रकार के जीव जंतुओं का वास होने लगा, विभिन्न प्रकार की गैसें वातावरण में बनना शुरू हो गई, तो यह जो बर्फ थी धीरे धीरे पिघलने लगी और खुला मैदान पर्वत पठार मिलना शुरू हो गए। तो इसी में जो अंतिम हि-, हिमयुग आया, यह जो हिमयुग था यह अपने कई चरणों में खत्म हुआ है। तो जो अंतिम चरण था इस हिमयुग का, यह 1 लाख साल पहले शुरू हुआ और लगभग 25,000 साल पहले तक चला है। माना जा रहा है कि 25,000 साल पहले जो हिमयुग का समय था, उस समय से ये जो मृग हैं आप देख रहे हैं खास प्रकार के, आप देखेंगे इनके मुंह की आकृति, इनके सींगों का आकार, यह बिल्कुल अलग है। जो आम मृग आप देखते हैं उनसे बिल्कुल अलग है।
इनके बारे में कहा जा रहा है गंभीर रूप से लुप्त प्राय से निकट खतरे में ले जाया गया था। यानी कि यह क्या है, गंभीर रूप से लुप्त प्राय और निकट खतरा जो नियर थ्रेटेंड है, इसकी एक लिस्टिंग होती है। सात प्रकार से इसको विभाजित किया जाता है कि कोई जीव गंभीर रूप से लुप्त प्राय है, कि खतरे के निकट है, कि वह समाप्त हो चुका है, इसके बारे में डाटा उपलब्ध नहीं है। कई सारी श्रेणियां ये बनाता है IUCN। तो उसी में कह रहा है कि लुप्त प्राय से यह निकट खतरे में ले जाया जा रहा है। तो इधर इंग्लिश का इसका ट्रांसलेशन है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, इधर hindi का था, इधर इंग्लिश है। आप चाहें तो वीडियो रोक करके भी देख सकते हैं। उसके अलावा क्या बताया जा रहा है, मीठे पानी की मछलियों के, यानी कि जो फ्रेश वाटर में मछलियां पाई जाती हैं, 25%, 25% विलुप्त होने का खतरा है इनका, यानी कि जो मछलियां पाई जा रही हैं। और आपको पता होगा भारत में ही नहीं विश्व में एक बड़ी आबादी जो मरीन लाइफ्स पर डिपेंड है, बहुत बड़ी आबादी समुद्री जो फूड होता है उस पर डिपेंड है। कम से कम 17% जलवायु परिवर्तन से प्रभावित हैं। इसमें जो 20-25% विलुप्त होने का जिन पर खतरा है, यानी कि वो समाप्त हो जाएंगे पूरी तरह से, 17% जो है जलवायु परिवर्तन से प्रभावित हैं। यह पहला वैश्विक मीठे पानी की मछली का आकलन है। आपके लिए यहां प्रश्न बन गया है, अगर इसे मैं ट्रिपल स्टार दे दूं तो बुरा नहीं होगा कि पूछा जा सकता है जब भी ऐसा कोई क्रम है, और खासकर यूपीएससी का कोई इंटरनेशनली रिपोर्ट्स अगर ऐसी है जो नेचर से रिलेटेड है तो वह यूपीएससी के फेवरेट होती है, या फिर अन्य एग्जाम्स में भी ऐसी चीजें पूछे जा रहे हैं। तो यहाँ क्या कह रहा है कि पहला वैश्विक मीठे पानी की मछली का आकलन शामिल किया गया है इस बार, और इस सूची में यह इसलिए भी खास हो जाती है क्योंकि भारत का एक दक्षिण का राज्य केरल है जो आपकी अरब सागर के साथ सीमा बनाता है। चार मीठे पानी की भूमिगत मछलियां, यहां देखिए उसका एक फॉसिल्स और उसकी जीव के बारे में यहां दिया गया है। प्रजातियां सतह के नीचे जल निकायों में पाई जाती हैं। यह जो मछली है यह बहुत सालों से है, काफी समय से धरती पर है, लेकिन इस पर भी अब संकट आने वाला है। ठीक है, तो यहां देखिए ये जो है द हिंदू का एक आर्टिकल था, वहां से मैंने लिखा, scientist worried worried as for fresh water fish species in Kerala face risk of the extinct, यानी कि विलुप्त होने का इन पे खतरा मौजूद है। इधर इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन है इसी चीज का, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं इसे भी। लुप्त प्राय की अगर बात करें कि कौन कौन सी हैं, तो साजी की कैटफिश, अब्दुल कलाम की अंधी गुफा मछली, इसको एनांगिला फिश भी कहा जाता है। और पहली बार जब इसे खोजा गया तो वैज्ञानिकों ने पाया और तमाम लोग बताए कि कई सारे लोग ऐसे हैं कि दशकों से वो फिशिंग कर रहे हैं, दशकों से वो बोटिंग कर रहे हैं, लेकिन इस मछली को पहली बार देखे हैं। विश्व में भी इसके बारे में कोई डाटा मौजूद नहीं है। इसे अंडमान निकोबार के आसपास पाया गया इस मछली को, और बाद में कलाम जी के नाम पर इसको नाम दे दिया गया।
यह मछली लगभग 1000 मीटर की गहराई में रहती है समुद्र तल में, और यह मछली की आकृति बाकी मछलियों से बिल्कुल अलग है। मैं यहाँ पे पिक लगाना भूल गया, उस तरह से आप केवल नाम भी जानते रहेंगे तो काफी है। पैंगियो भोजिया, यह भी एक प्रकार की स्पीसीज की प्रजाति है, एक स्पीसीज है। कमजोर की अगर बात करें, इसे जो कैटेगरी बांटा जाता है वल्नरेबल कहा जाता है। गोल्लम स्नेक हेड, यह भी एक जीव है जो वल्नरेबल है, यानी कि यह भी खतरे में आ सकता है। थोड़ी सी बात करें लाल सूची के विषय में, जो रेड लिस्ट है, रेड लिस्ट के बारे में भी जानना जरूरी है। हालांकि यह IUCN के द्वारा ही जारी की जाती है। यह दुनिया की जैव विविधता, जो हमारी बायोडाइवर्सिटी है, वर्ल्ड डाइवर्सिटी के स्वास्थ्य का एक महत्वपूर्ण संकेतक है। जैसे होता है ना कि रिपोर्ट्स वगैरह हम लोग जांच कराते हैं, उसमें जो रिपोर्ट्स आती हैं उसके अकॉर्डिंग हम तय करते हैं कि, या डॉक्टर तय करते हैं कि इनको कैसे डायग्नोस किया जाना है। उसी तरह से यह सूची ये तय करती है कि कौन से जीव को किस स्तर का संरक्षण देना है। ठीक है, सीमा, जनसंख्या आकार, निवास स्थान, पारिस्थितिकी के बारे में जानकारी प्रदान करता है। किसी जीव के सीमा के बारे में, यानी कहां से कहां तक वह जीव पाया जाता है, उसकी जनसंख्या का आकार कितना है, कितने वो बचे हुए हैं, उनका निवास स्थान क्या है। हैबिटेट बहुत ज्यादा मैटर करता है किसी जीव के रहने या विलुप्त होने में। पारिस्थितिकी के बारे में, एनवायरनमेंट के बारे में, तो provide information about range, population size, habitat and ecology. उपयोग और व्यापार, खतरे और संरक्षण का कार्य। कभी-कभी क्या होता है कि किसी जीव खास को उसके व्यापार की वजह से विलुप्ति का सामना करना पड़ता है, तो उसके खतरे क्या हैं, कैसे संरक्षण के कार्य किए जाएं, इसमें भी IUCN काफी मदद करती है इस रेड लिस्ट के जारी करने के बाद। श्रेणियां, जब यह पता चलता है कि जैसे होता है ना कि आ, किसी व्यक्ति को अगर मान लीजिए कि हीमोग्लोबिन कम है, उसकी बॉडी में कुछ कम है, तो क्या करते हैं वो ना एक कैटेगरी डिसाइड करते हैं कि अगर इसके इसके बीच में है तो इसका मतलब है कि यह खतरनाक है, और अगर इसके इसके बीच है इसका मतलब मॉडरेट है। उसी तरह से ये क्या करता है, सात प्रकार के लिस्टिंग करता है। उसमें क्या करता है, जोखिम का घटते क्रम में बताया गया है, मतलब विलुप्त, सर्वाधिक जोखिम, जंगल में विलुप्ति मतलब उससे थोड़ा सा कम जोखिम, मतलब जंगल में तो विलुप्त हो चुका है लेकिन कहीं उद्यान में या कहीं संरक्षण वाले स्थल में उसे आज भी पाया जा रहा है। गंभीर रूप से लुप्त प्राय, यानी कि अब यह बहुत जल्दी समाप्त होने वाला है, लुप्त प्राय होने वाला है। उसके बाद लुप्त प्राय, यानी कि गंभीर रूप से लुप्त प्राय से कम खतरनाक है लुप्त प्राय श्रेणी। उसके बाद आता है कमजोर, hindi में ट्रांसलेशन कर दिया गया है, वल्नरेबल होगा इसका। और निकट खतरा, नियर थ्रेटेंड, ठीक है, कम से कम चिंता, लिस्ट कंसर्न, और उसके बाद डेटा की कमी, डाटा डिफिशियंसी, ये हो आ जाता है। अंग्रेजी में आप देखिए थोड़ा सा और अच्छे से हो सकता है समझ में आए। यहाँ देखिए दिया गया है ना category, decreasing order of extinct extinct in the wild, critically endangered, endangered vulnerable, near threatened, least concern and data deficient. ये इसमें लास्ट में क्या होता है, कहा जाता है कि इसके बारे में कोई आंकड़े मौजूद नहीं है, इसलिए कोई भविष्यवाणी करना मुश्किल है। यहां देखिए ऑल स्पीसीज के बारे में दिया गया है, देखिए कैटेगरी ए दिखाया गया है, आप देखिए यहां बहुत अच्छे से दिखाया गया। नॉट एवेल्यूटेड मतलब डाटा मौजूद नहीं है इसलिए कोई वो नहीं है। डाटा डिफिशिएंट, डाटा कम है। उसके बाद least concern, near threatened, vulnerable, endangered, critically endangered, extinct in wild और इंस्टिंक्ट। यह रिस्क के देखिए इंक्रीजिंग रिस्क ऑफ एक्सटिंक्शन ये दिखाया गया। जैसे जैसे हम इधर बढ़ रहे हैं वैसे वैसे रिस्क बढ़ता जा रहा है। इस चार्ट के माध्यम से बड़े अच्छे से समझाया गया है। अब देखते हैं प्रजातियों के जोखिम को निर्धारित करने के लिए उपयोग किए जाने वाले मानदंड, जनसंख्या के आकार में कमी, प्रतिबंधित भौगोलिक सीमा, एक छोटी आबादी और गिरावट, बहुत छोटा है या प्रतिबंधित क्षेत्र में रहता है, विलुप्त होने के जोखिम का मात्रात्मक विश्लेषण, ये सारे क्राइटेरिया, ये सारी चीजें तय करता है कौन? IUCN, इसके द्वारा तय किया जाता है। अगर IUCN के मुख्यालय की हम बात करें तो प्रकृति के संरक्षण के लिए यह समर्पित संस्थान है और इसका जो हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड का एक ग्लैंड नामक स्थान है, वहां पे इसका हेडक्वार्टर है। 1948 में इसे बनाया गया और इसकी जो सदस्यता ली जाती है ना, अभी मैंने पीछे बता दिया, सरकारें भी शामिल होती हैं और एनजीओ और नागरिक भी शामिल होते हैं। कार्य की बात करें तो it provide public, private and non governmental organisation with knowledge and tools that enable human progress, economic development and natural जो है कंजर्वेशन। तो इसमें क्या बताया जा रहा है कि जो सार्वजनिक, निजी और गैर सरकारी संगठनों को ज्ञान और उपकरण प्रदान करता है जो मानव प्रगति, आर्थिक विकास और प्रकृति संरक्षण को सक्षम करते हैं। तो हमने IUCN और रेड लिस्ट का जो डाटा आया हुआ है उससे संबंधित सारी जानकारी को कलेक्ट कर लिया। आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो दोस्तों हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को पहुंचाने का प्रयास करिए। सब्सक्राइब करने में ज़्यादा कुछ नहीं जाता और अगर ध्यान से देखा जाए तो हमारी जो वीडियोज होती हैं कोई इंटरटेनमेंट की वीडियो नहीं होती। अगर आप स्टडी से रिलेटेड हैं तो नो डाउट आपको काम ही देगी ये वीडियो। और हो सकता है कि आपने बहुत सारे अन्य चैनल को भी सब्सक्राइब किए हों तो उसमें एक चैनल हमारा भी हो सकता है, हो सकता है डिफरेंट टॉपिक आपको मिल जाए तो आप वो जाके देख सकते हैं। अगर सेम टॉपिक रहता है तो स्किप कर सकते हैं वीडियो, कोई ज़रूरी भी नहीं है। लेकिन अगर सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो कैसे पता चलेगा कि टॉपिक डिफरेंट है या फिर जो है सेम है, तो ये कर सकते हैं। और प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करिए, चाहे जितने लोग भी देखते हैं, बहुत ज़्यादा व्यूज़ तो नहीं आ रहे हैं चैनल में हमारे जो है वीडियो पे, बट जितने भी लोग देखा करें प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करिए। और अगर डिसलाइक भी कर रहे हैं तो वजह ज़रूर बता दिया करिए। चलिए इसी के साथ बहुत सारा धन्यवाद और शुभकामनाएं।